सो, नमस्ते हिंदुस्तान मैं हूं आपका import export trainer and exporter Sagar Agravat. आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं हमारी HiiEM YouTube channel पे जहां पे हम बात करते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट के बिजनेस के बारे में। जी हां, आप मेरे सामने यहाँ पे देखिए, ये जो सारी प्रोडक्ट रेंज है ना, ये सारे Dehyrated Fruits and Vegetables है जो मैं खुद एक्सपोर्ट करता हूं। मेरे पास यहाँ पे अभी सैंपल आए हैं जो मैंने सप्लायर से मंगवाए हैं। जी हाँ, मैं frozen fruits vegetables and dehydrated fruits and vegetables के एक्सपोर्ट के ऊपर आज के वीडियो बना रहा हूं, ताकि अगर आप में से कोई भी डिहाइड्रेटेड या फ्रोजन फ्रूट वेजिटेबल एक्सपोर्ट करना चाहता है तो मैं क्या-क्या चीजें फॉलो करता हूं और उसको एक्सपोर्ट करता हूं आप जान के सीख सको। ये पर्पज से आज का वीडियो मैंने बनाया है। तो इसमें मैं आपको documentation, procedure, investment, margin, buyer finding सारी चीजें बताऊंगा। तो आप ये वीडियो कंप्लीट देखिए तो आपको पता चले dehydrated and frozen fruits and vegetables export India से कैसे होता है। देखिए, मैं अगर प्रोडक्ट रेंज की बात करूं तो मैंने पिछले महीने में एक्सपोर्ट किया है फ्रोजन फ्रूट वेजिटेबल और Dehyrated Fruits and Vegetables का, जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग प्रोडक्ट रेंज है। इंडिया से कौन से कौन से frozen and dehydrated fruits and vegetables export होते हैं तो आपको मैं बताना चाहता हूं। यहाँ पे करी लीव्स है, यहाँ पे आप देखिए मेरे साथ ओकरा है, चिल्ली है, ड्रमस्टिक है, सूरन है, मैंगो पल्प है, पोटैटो है, बनाना है। ये सारी आइटम इंडिया से डिहाइड्रेटेड एंड फ्रोजन एक्सपोर्ट होती है, जिसकी डिमांड सबसे ज्यादा है यूरोपियन कंट्रीज में। अगर मैं कंट्री की बात करूं तो मैंने एक्सपोर्ट किया है ये सारी चीजों को फ्रांस में। जी हाँ, अगर आप एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो आप टारगेट कर सकते हो Canada, USA, Australia, Netherland, Germany, France, Italy, UK, Switzerland and other Schengen countries. आप यूरोपियन कंट्री को टारगेट करते हुए dehydrated and frozen fruits vegetables export कर सकते हो। अभी मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो मैंने एक्सपोर्ट किया like dehydrated and frozen fruits vegetables का, तो इनमें आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और कौन से कौन से कंप्लायंसेस आपको फॉलो करने पड़ेंगे, तो आप लिखिए। अगर आप ये सारी आइटम को एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो आपके पास एक कंपनी होना जरूरी है। वो कंपनी में आपके पास होना चाहिए आईईसी सर्टिफिकेट, उसके बाद आपके पास होना चाहिए अपेडा का आरसीएमसी, उसके बाद आपके पास होना चाहिए एडी कोड रजिस्ट्रेशन और बैंक में करंट अकाउंट। जी हाँ, इतनी चीजें अगर आपके पास है तो पहले आप एलिजिबल हो जाते हो ये सारी आइटम को एक्सपोर्ट करने के लिए। अभी ये जो डॉक्यूमेंट है ना, ये डॉक्यूमेंट को बोला जाता है प्री शिपमेंट डॉक्यूमेंट, जिससे आपकी एक कंपनी बनेगी अब वो कंपनी में से जैसे आप एक्सपोर्ट करोगे ये सारी प्रोडक्ट को मेरी तरह, तो आपको जो डॉक्यूमेंट बनाने पड़ेंगे अलग, वो डॉक्यूमेंट को बोला जाता है पोस्ट शिपमेंट डॉक्यूमेंट। जो डॉक्यूमेंट कौन से कौन से लगेंगे वो लिखिए। आपको लगेगा invoice, packing list, certificate of origin, bill of lading, export करोगे तो शिपिंग बिल फ़ाइल होगा। और ये सारी आइटम को अगर आप यूएस में या यूरोपियन कंट्रीज में एक्सपोर्ट करते हो तो आपको एक रेसिड्यू फ्री सर्टिफिकेट चाहिए, मतलब एक तरह का सर्टिफिकेट कि ये सारी प्रोडक्ट ऑर्गेनिक है। उसके अलावा भी आपको एक एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट लगता है, वो लगता है हेल्थ सर्टिफिकेट। जी हाँ, ये जो सारे सर्टिफिकेट है ये लेके आप ड्यूरिंग द एक्सपोर्ट आप मेंशन करके एक्सपोर्ट कर सकते हो। अभी मैं आपको बात करता हूं, ये सारी आइटम को अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो अप्रोक्स आपका इन्वेस्टमेंट लगेगा 15 लाख के आसपास। जी हाँ, ये frozen fruits vegetables and dehydrated fruits and vegetables का इन्वेस्टमेंट आपका तकरीबन 15 लाख के आसपास लगता है। और इनमें मार्जिन की बात करूं तो मैंने जैसे एक्सपोर्ट किया था तो मुझे पता है इसमें 20 परसेंट के आसपास कुछ आपका मार्जिन निकल के आता है। फिर भी ये सारी कॉमोडिटी प्रोडक्ट है, इसमें मार्जिन अप डाउन ऑलवेज होते रहते हैं, तो कोई फिक्स मार्जिन नहीं होता, आपके कस्टमर के ऊपर होता है। अगर आपका कस्टमर प्रीमियम है तो मार्जिन अच्छा मिलेगा, अगर आपका कस्टमर कॉम्पिटिटिव है, वो कम रेट में मांग रहा है तो आपको थोड़ा मार्जिन कम भी मिल सकता है। अभी मैं बात करूं गवर्नमेंट की ओर से इसमें कौन सी कौन सी स्कीम का लाभ मिलता है, तो गवर्नमेंट की ओर से आपको इसमें सबसे पहले तो जीएसटी लगता नहीं है, तो आपको जीएसटी नहीं देना है। उसके अलावा भी गवर्नमेंट की ओर से आपको एक स्कीम मिलती है जिसका नाम है R O D T E P scheme, जिसके अंतर्गत भी आपको प्रॉफिट के साथ साथ कुछ भी गवर्नमेंट की स्क्रिप्ट से लाभ मिलेगा। इसके बाद मैं बात करना चाहता हूं बायर फाइंडिंग की। अगर ये सारी आइटम को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो आपको बायर कहां से मिलेगा। जैसे मैंने एक्सपोर्ट किया, मेरा जो फ्रेंच बायर है वो मुझे मिला है वहां के एक एजेंट के रेफरेंस से। जी हाँ, अलग अलग तरीके होते हैं हमारे ये व्यापार में बायर फाइंडिंग को लेके, जैसे बी टू बी पोर्टल से मिल जाता है, इंडियन एम्बेसी का कांटेक्ट करो तो मिल जाता है, ट्रेड फेयर में पार्टिसिपेशन करो तो मिल जाता है। और हमारी जैसी जो कंपनी है ना, उसके लिए वहां पे लोग काम करते हैं, लाइक हमारे लिए वहां पे एजेंट है जो काम करते हैं वहां की मार्केट में, हमारी कंपनी को, हमारी प्रोडक्ट को वहां की मार्केट में रिप्रेजेंट करते हैं। लोगों को हम वहां पे प्रोडक्ट का सैम्पलिंग करते हैं, उसको दिखाते हैं, अगर उसको पसंद आता है तो वहां से हमें ऑर्डर मिलता है। इसके अलावा भी काफी सारे रास्ते हैं बायर फाइंडिंग को लेके, जैसे आप अपनी वेबसाइट का एसईओ करवाओ, येलो पेज से आप डेटा निकालो, और डेटा में से आप कोई कस्टमर का नाम उठा के गूगल में डाल के कस्टमर का डिटेल निकालो। ऐसे एक नहीं पर अनेक रास्ते हैं बायर फाइंडिंग को लेके। ये सारे रास्ते के ऊपर आप मेहनत करके जो मैंने टारगेट कंट्री आपको बताई, वो टारगेट कंट्री में आप जाके अपना बायर आसानी से पा सकते हो। तो आज के वीडियो में मैंने मेरी ओर से जो एक्सपोर्ट किया उसका जो भी एक्सपीरियंस मेरे को हुआ वो सारा प्रोसेस, डॉक्यूमेंटेशन, मार्जिन, इन्वेस्टमेंट, सारी चीज़ें और प्रोडक्ट रेंज मैंने सारी चीज़ें आपको बताई है। ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अगर आप इंडिया से आने वाले दिनों में Dehyrated या Frozen Fruits Vegetables एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो मेरे साथ यहाँ पे आप देखिए, ये सारी चीज़ों को एक्सपोर्ट मैं भी करता हूँ, आप भी कर सकते हो। जो भी मैंने प्रोसेस ये वीडियो में बताई है वो सारी चीज़ों को आप फॉलो करते हुए आसानी से एक्सपोर्ट अपनी प्रोडक्ट को कर सकते हो। तो ऐसे ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और प्रैक्टिकल एक्सपोर्ट इंपोर्ट के वीडियोस देखने के लिए जरूर हमें Social Media पे फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you and जय हिंद।